दोस्तों, अगर आपके फ़ोन में कोई भी ऐप आप डाउनलोड कर रहे हैं तो वो डाउनलोड ही नहीं हो रहा है गूगल प्ले स्टोर से, तो आप इस प्रॉब्लम को कैसे सही करेंगे इस वीडियो में हम आपको बताएंगे। ओके, सबसे पहले आप क्या करेंगे, आप अपने फ़ोन में एक बार फ्लाइट मोड या फिर एरोप्लेन मोड लगाएंगे और इसको हटा देंगे। और उसके बाद जब वाईफाई से अगर चला रहे हैं तो वाईफाई कनेक्ट हो जाए या फिर नेटवर्क आ जाए अगर मोबाइल डाटा से चला रहे हैं, और उसके बाद जा करके आप चेक करिए आपकी प्रॉब्लम सही हुई कि नहीं। अगर फिर भी नहीं सही हो रही है तो आप जाइए गूगल प्ले स्टोर में। प्ले स्टोर में जाने के बाद प्रोफाइल वाले आइकन पे क्लिक करिए और प्रोफाइल वाले आइकन पे क्लिक करने के बाद मैनेज ऐप्स एंड डिवाइस पे क्लिक करिए। यहाँ पे अपडेट अवेलेबल, अपडेट्स अवेलेबल पे क्लिक करिए और यहाँ पर चेक कर लीजिए आप बैकग्राउंड में कोई ऐप अपडेट तो नहीं हो रहा है इस टाइप से। ओके, अगर इस टाइप से अपडेट हो रहा होगा तो जब तक ये अपडेट नहीं हो जाएंगे सारे तब तक आप जो भी app download करेंगे वो आपको पेंडिंग दिखाएगा, आपका नहीं डाउनलोड होगा। ओके, तो या तो फिर आप यहाँ पे आइए, जो भी अपडेट हो रहे हैं उनको कट करिए तो आपका app download होने लगेगा, या फिर आप इनको यहाँ पे अपडेट हो जाने दीजिए अगर कुछ अपडेट इस टाइप से चल रहे हैं, और उसके बाद आप देखिएगा जा करके, ठीक है, आपका डाउनलोड होने लगेगा। बट अगर इससे भी आपकी प्रॉब्लम नहीं सही हो रही है तो आप क्या करेंगे, बैक कर लेंगे। ओके, एक बार और बैक करिए, प्रोफाइल वाले आइकन पे क्लिक करिए, नीचे की ओर स्क्रॉल करिए, सेटिंग्स में चले जाइए, यहां पर क्लिक करिए नेटवर्क प्रीफरेंसेस पे और यहां पे app download प्रीफरेंस पे क्लिक करके ओवर एनी नेटवर्क पे क्लिक करके ओके कर लीजिए। अगर आपके में ओवर वाईफाई ओनली लगा होगा तो फिर आपका फोन जब वाईफाई से कनेक्ट होगा तभी आपके में ऐप डाउनलोड होगा, अदरवाइज आपका नहीं होगा। ओके, तो आप यहाँ पे ओवर एनी नेटवर्क कर लीजिए ताकि वाईफाई से चलाएं या मोबाइल डाटा से चलाएं आपका app download हो जाएगा। ओके कर दीजिए। उसके बाद आप जा करके देखिए आपकी प्रॉब्लम सही हुई कि नहीं। फिर भी अगर प्रॉब्लम आ रही है तो आप क्या करेंगे, यहीं पे ये अबाउट वाला ऑप्शन दिखेगा, इस पे क्लिक करिएगा और अगर आपके में गूगल प्ले स्टोर जो है वो अपडेट मांग रहा है तो फिर आप अपडेट कर लीजिएगा इसको, ठीक है। जैसे अगर इस पे आप क्लिक कर रहे हैं, दिखा रहा है Google Play Store is up to date, तो, तो फिर आपका अप टू डेट है, लेटेस्ट वर्जन है, आपको कोई दिक्कत नहीं है, आप यहां से हट जाइएगा, बैक कर लीजिएगा। अदरवाइज अगर नहीं है तो फिर आप अपडेट कर लीजिएगा। ओके, और उसके बाद आप देखिएगा आपकी प्रॉब्लम सही हुई कि नहीं। फिर भी नहीं सही हो रही है तो होम करिएगा, गूगल प्ले स्टोर पे टैप करिएगा, ऐप इन्फो पे क्लिक करिएगा, यहां पे आ, क्लिक करिएगा क्लियर डाटा पे और क्लियर कैशे कर दीजिएगा इसका, एक बार फोर्स स्टॉप कर दीजिएगा और उसके बाद आप देखिए आपकी प्रॉब्लम सही हो जाएगी। फिर भी अगर नहीं सही होती है तो आप क्या करेंगे, आप यहाँ पे इसका क्लियर ऑल डाटा कर देंगे। ओके, इससे आपका कोई डाटा डिलीट नहीं होगा। अगर एक से ज्यादा आईडी लॉगिन होंगी प्ले स्टोर में तो हो सकता आईडी स्विच हो जाए, ठीक है। तो आप वो साइड में क्लिक करके अपना अकाउंट जो भी यूज करते हैं उसमें लॉगिन मतलब सेलेक्ट कर लीजिएगा, स्विच कर लीजिएगा। ओके, उसके बाद आपकी प्रॉब्लम सही हो जाएगी। फिर भी कोई प्रॉब्लम आती है तो एक बार आप अपना डिवाइस को रीबूट या फिर रीस्टार्ट कर लीजिएगा, आपकी प्रॉब्लम सही हो जाएगी, आपके में app download होने लगेगा। अगर वीडियो से हेल्प हुई हो तो वीडियो को कर दीजिए लाइक, चैनल को कर लीजिए सब्सक्राइब एंड बेल आइकन को प्रेस ऐसे ही और भी वीडियोस देखने के लिए।